दोस्तों, आज हम लोग google pay एप्लीकेशन से train ticket book करना सीखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल के अंदर google pay एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। गूगल पिन डालकर लॉगिन हो जाएंगे। google pay के होम पेज पे कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको train ticket book करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा। यहाँ एक ऑप्शन है एक्सप्लोर, हम इस एक्सप्लोर में क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर कुछ और ऑप्शन खुल गए हैं, जिनमें से ये लास्ट वाला ऑप्शन है ट्रेन्स टिकट विथ IRCTC। इसके बगल में लिखा है बुक ट्रेन, तो हम बुक ट्रेन में क्लिक करेंगे। यहाँ लिखा है फ्रॉम, तो जिस भी स्टेशन से हमें ट्रेन पकड़ना है उस स्टेशन का नाम यहाँ पे डाल देना है, और जहाँ तक हमें ट्रेन से जाना है उस स्टेशन का नाम यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे डेट डालना है। यहाँ लिखा है कोटा, जो कि जनरल पे है, तो इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे। यदि आप चाहें तो यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं, जैसे कि जनरल, तत्काल, सीनियर, लेडीज। यदि आपको तत्काल चाहिए तो तत्काल पे कर दीजिए, सीनियर सिटीजन है तो इस पे कर दीजिए, यदि आपको लेडीज कोटा में चाहिए तो नीचे वाले पे कर दीजिए। फ़िलहाल मैं जनरल पे रहने देता हूँ। देखिए जैसे ही मैंने स्टेशन का नाम तथा डेट सेलेक्ट किया, यहाँ नीचे में बहुत सारी ट्रेनें आ गई हैं। तो इन सभी ट्रेन में से जिस भी ट्रेन में हमें रिजर्वेशन करना है उस ट्रेन को हमें सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मुझे इस पहले वाले ट्रेन में रिजर्वेशन करना है, तो इस ट्रेन में यहाँ पे सीट अवेलेबिलिटी दिखा रहा है कि कौन से क्लास में कितना सीट बाकी है। जैसे कि स्लीपर में 75 सीट है, थ्री ए सी में 7 सीट है, सेकेंड सीटिंग में छः सौ छियासठ सीट है, टू ए सी में 4 सीट है। और इसके बगल में यहाँ पे किराया भी दिया हुआ है कि कौन से क्लास का कितना किराया है, तो इसे आप यहाँ से चेक कर लीजिए। मुझे इसी ट्रेन में स्लीपर क्लास में रिजर्वेशन करना है, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर कुछ डिटेल्स हो रहा है, जैसे कि ट्रेन नंबर, नाम, डिपार्चर टाइम, डिपार्चर स्टेशन, ये सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ लिखा है IRCTC user ID, तो इस खाली बॉक्स में हमें अपने IRCTC account का यूज़र आईडी डाल देना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा यूज़र आईडी वेरीफाई हो चुका है। अब हमें यहाँ पर पैसेंजर का डिटेल डालना है। पैसेंजर वन में यहाँ पे नाम, एज, जेंडर, बर्थ प्रेफरेंस, ये सब डाल देना है।
देखिए, हमने यहाँ पर एक पैसेंजर का डिटेल ऐड कर दिया है। यदि आपको एक से ज़्यादा पैसेंजर को ऐड करना है तो ऐड पैसेंजर लिखा है, इस पर क्लिक करके एक से ज़्यादा पैसेंजर को ऐड कर सकते हैं। यदि आपके साथ कोई बच्चा है तो ऐड चाइल्ड पर क्लिक करके उस बच्चे को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ लिखा है कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पे हमें अपना mobile number डाल देना है। नीचे लिखा है डेस्टिनेशन एड्रेस, तो यहाँ पे हमें अपना पूरा एड्रेस डाल देना है। तो सबसे पहले हम पिन कोड को डालेंगे। देखिए, जैसे हमने पिन नंबर डाला तो सिटी और स्टेट ऑटोमेटिक आ गया है। यहाँ पे दिया है पोस्ट ऑफिस। यदि पोस्ट ऑफिस गलत है तो इस डाउन एरो पर क्लिक करके पोस्ट ऑफिस को आप चेंज कर सकते हैं। यदि सिटी भी गलत है तो इस डाउन एरो पर क्लिक करके सिटी को भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ एड्रेस है तो यहाँ पे हमें अपने गांव का नाम डाल देना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। देखिए, दो स्टेप हमने कंप्लीट कर लिया है। यदि हमें इंश्योरेंस चाहिए तो इसमें टिक मार्क कर देना है। उनचास पैसे पर पर्सन के हिसाब से इंश्योरेंस लगेगा। यदि आप चाहते हैं कि आपका टिकट तभी बुक हो जब आपका टिकट कंफर्म हो तो इसमें टिक मार्क कर देना है, और नहीं तो छोड़ दीजिए। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हमारे आईआरसीटीसी का यूज़र आईडी शो हो रहा है और नीचे लिखा है I remember my IRCTC password. यदि हमें अपने इस आईआरसीटीसी यूज़र आईडी का पासवर्ड याद है तो इसमें टिक मार्क कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू पे हम क्लिक करेंगे। अब देखिए, तीसरा स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है और हम चौथे स्टेप में पहुंच गए हैं, जहां पर रिव्यू एंड बुक है। इसे हमें एक बार अच्छे से चेक कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए, हमने अपने google pay में जिस भी बैंक अकाउंट को ऐड किया होगा वो बैंक अकाउंट यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ बगल में एक डाउन एरो है, यदि हम इस पर क्लिक करेंगे तो जितने भी बैंक अकाउंट हमने यहाँ पे लिंक किया है वो सभी बैंक अकाउंट दिखाई देंगे। तो इनमें से जिस भी बैंक अकाउंट से हम इसका पेमेंट करना चाहें उसे हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं इस नीचे वाले से इसका पेमेंट करता हूँ। नीचे लिखा है प्रोसीड टू पे, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब देखिए, यहाँ लिखा है इंटर सिक्स डिजिट यूपीआई पिन, तो यहाँ पे हमें अपने छः अंकों के यूपीआई पिन को डाल देना है। छः अंकों का पिन नंबर डालने के बाद नीचे में एक सही का निशान है तो हम राइट के निशान पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम छः अंकों का यूपीआई पिन डालकर राइट के निशान पे क्लिक करेंगे तो टिकट का पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा और उसके बाद हम अगले पेज पे पहुंच जाएंगे, जहां पे हमें अपने आईआरसीटीसी यूज़र आईडी का पासवर्ड तथा इस कैप्चा को इस खाली बॉक्स में डाल देना है। पासवर्ड तथा कैप्चा डालने के बाद सबमिट पे हम क्लिक कर देंगे।
जैसे ही हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो टिकट बुकिंग का प्रोसेस चालू हो जाएगा। और यहाँ देखिए हमारा टिकट कंफर्म हो चुका है, लिखा है बुकिंग कंफर्म्ड और टिकट का यहाँ पे पूरा डिटेल दिया हुआ है। वैसे तो हमारा ये टिकट हमारे मेल आईडी पे पहुँच गया होगा और उसके साथ ही साथ हमने जो mobile number दिया है उस mobile number पे भी टिकट का एसएमएस पहुँच गया होगा। यदि हम चाहें तो इस टिकट को यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ लिखा है डाउनलोड टिकट, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम डाउनलोड टिकट पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा बुक किया हुआ टिकट हमारे मोबाइल के अंदर डाउनलोड हो जाएगा। एक बार हम ऊपर से स्लाइड करेंगे तो देखिए यहाँ पे टिकट है, लिखा है डाउनलोड कंप्लीटेड, इस पर हम क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा बुक किया हुआ टिकट हमारे मोबाइल में ओपन हो गया है और हमने इस टिकट को google pay से बुक किया है, इसलिए टिकट के ऊपर में ही google pay लिखा है और इस हिस्से में टिकट का पूरा डिटेल दिया हुआ है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग भी google pay application से train ticket book कर सकते हैं। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।